Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth Saga. Twenty first of July 2023 आज के दिन इन्फोसिस की धुलाई हुई थी अच्छी खासी, 9% के आसपास इन्फोसिस आज गिरा था। मंडे को नंबर है reliance industries का, क्योंकि reliance industries के रिजल्ट्स के बाद reliance industries का जो जीडीआर है वो ऑलमोस्ट 6% डाउन ट्रेड कर रहा है। दोस्तों reliance के रिजल्ट्स में जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट है वो है कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स। तो रिजल्ट्स को हम लोग क्विकली समझते हैं और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको ही टच अपॉन करेंगे। जैसे कि दोस्तों मैं जब भी reliance के रिजल्ट्स होते हैं तो मैं आपको एक बार reliance के सब्सिडरीज़ जहाँ से reliance के प्रॉफिट्स आते हैं उनको मैं एक बार हाईलाइट डेफिनेटली करता हूँ। सो ये सारी की सारी reliance industries की सब्सिडरीज़ हैं और उसके बाद एसोसिएट्स के नंबर आएंगे और उसके बाद you know reliance industries की इतनी सारी, there are so many listed entities जिससे कि reliance के प्रॉफिट्स आते हैं। These are the joint ventures जिसके साथ reliance के प्रॉफिट्स आते हैं। These are the list of associates जो कि reliance के साथ काम कर रहे हैं और ये सारी की सारी एसोसिएट कंपनीज हैं जो कि reliance में के प्रॉफिट्स में कंट्रीब्यूट करती हैं। So in totality there are 131 subsidiaries, there are more than you know almost 10 associates, 14 joint ventures. तो दोस्तों ये सारी की सारी कंपनीज मिलके reliance industries के प्रॉफिटेबिलिटी में कंट्रीब्यूट करती हैं, एज I told you. अब दोस्तों मैं ये आपको क्यों बताता हूँ? दोस्तों मैं ये इसलिए बताता हूँ क्योंकि reliance के रिजल्ट्स, कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स स्टडी करने में ही फ़ायदा है, क्योंकि जितने सारे आपने देखे एंटिटीज़ हैं, फिर चाहे वो एसोसिएट्स हों, फिर चाहे वो जॉइंट वेंचर्स हों या फिर सब्सिडरीज हों, वो सारे के सारे मिलकर एक कंसोलिडेटेड जो रेवेन्यूज़, जो प्रॉफिट जनरेट करते हैं वो वर्थ स्टडिंग होता है। तो reliance के अगर हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स को स्टडी करें तो दोस्तों ये रिजल्ट्स आपके सामने हैं, the results are right in front of you. अगर आप देखें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस जो कि पिछले that is March 2023 में मार्च के क्वार्टर में 2,16,000 करोड़ थे, वो फॉल होकर के 2,10,000 करोड़ बचे हैं। इनफैक्ट लास्ट ईयर अगर हम लोग देखें तो लास्ट ईयर भी 2,22,664 करोड़ के प्रॉफिट्स थे। तो टू लाख नो ट्वेंटी टू से ईयर ऑन ईयर अगर आप देखें या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो आपको एक शार्प और क्लियर फॉल दिखाई पड़ रहा है। टोटल इनकम के बारे में बात कर लें, you know अगर हम लोग जीएसटी को हटा देते हैं तो अगर जो हम लोग फ्रेश जो टोटल इनकम के बारे में बात करें जो कि शुद्ध इनकम है, मुनाफा नहीं बात कर रहा हूँ, तो 2,14,644 करोड़ का है जो कि पिछले साल और पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में कहीं ज़्यादा कम है। अगर आप मुझसे पूछें कितना गिरावट, तो पिछले साल के कंपैरिजन में 5% डाउन है रेवेन्यू और पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में, आ, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 2.5% डाउन है। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो रेवेन्यू में अच्छा खासा साफ साफ you know गिरावट दिखाई पड़ रही है। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें दोस्तों तो ये हैं प्रॉफिट्स बिफोर टैक्स। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बाद जब करंट टैक्स, डिफर्ड टैक्स, सारे टैक्सेस को हटा देते हैं तो हमारा जो शुद्ध मुनाफा निकल के आता है that is profit for the period. तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड पिछले क्वार्टर के बारे में बात करें दैट इज मार्च क्वार्टर में तो 21,327 करोड़ था।
पिछले साल इसी क्वार्टर में प्रॉफिट्स वर 19,443 करोड़। अभी जो प्रॉफिट्स हैं they are only 18,258 करोड़। तो अगर हम लोग इसको परसेंटेज टर्म में बात करें तो ब्रॉडली अगर आप देखेंगे तो पिछले साल के कंपैरिजन में अगर आप इफ यू सी हियर, पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट्स आर 11% डाउन, 11% डाउन है। और पिछले साल, पिछले, यू नो, पिछले, अ, अ, क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो 17% डाउन है। पिछले साल के कंपैरिजन में 11% डाउन और पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 17% की गिरावट है, जबकि स्टॉक का प्राइस अच्छा खासा ऑलरेडी रन अप कर चुका है सिंस लास्ट क्वार्टर। और जैसे कि मैं आपको फ्रीक्वेंटली बताता रहता हूँ, जैसे कि प्रॉफिट्स आएंगे वही चीज़ आपको अर्निंग पर शेयर में रिफ्लेक्ट होगी। तो this is earning per share, मतलब हर एक reliance का शेयर जिसको, जिसको खरीदने के लिए आप पच्चीस सौ रुपये दे रहे हैं, वो reliance का शेयर आपको पर शेयर कितना अर्न करके दे रहा है। पिछले क्वार्टर में वो 28.37 रुपीज़ अर्न करके दे रहा था। पिछले साल इसी क्वार्टर में छब्बीस रुपये, साढ़े छब्बीस रुपये अर्न करके दे रहा था। अभी वो अर्न करके दे रहा है तेईस रुपये छाछठ पैसे। ऐसे में दोस्तों मार्केट तो धुलाई करेगी ही करेगी, क्योंकि मार्केट दोस्तों ग्रोथ ओरिएंटेड है। मार्केट में ये हम लोग की नज़रें रहती हैं कि कौन ज़्यादा प्रॉफिट्स ग्रो कर रहा है, उस पर नज़रें रहती हैं। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट रेशोज़ हैं, मैं चाहता हूँ उस पर भी आपकी नज़रें होनी चाहिए। एक तो इंपॉर्टेंट रेशो होता है जिसको कि हम लोग reliance में डेफिनेटली चेक करते हैं, वो है डेट टू इक्विटी रेशो, मतलब कंपनी के ऊपर कितना डेट है। जहां पिछले साल कंपनी ने अपने डेट को कम किया था, 0.33 का डेट टू इक्विटी रेशो हो गया था। अभी कंपनी का जो पिछले क्वार्टर में जो डेट टू इक्विटी रेशो था वो था 0.44, अभी जो, अभी जो डेट टू इक्विटी रेशो है वो है 0.43। कहने का मतलब क्या है कि कंपनी के ऊपर कोई डेट ना तो बढ़ा है और घटा भी नहीं है। अब दोस्तों अगर आप देखें तो प्रॉफिट मार्जिन को अगर हम देखें तो ऑपरेटिंग मार्जिन मतलब जो कंपनी का main bread and butter business है उससे कितने मार्जिन निकल करके आ रहे हैं। तो जहां पिछले साल कंपनी के मार्जिन थे 11.9% के, पिछले क्वार्टर में दैट इज मार्च क्वार्टर में 11.3% के, अभी जो मार्जिन आए वो है 11.4%। नेट प्रॉफिट मार्जिन शुद्ध मुनाफा अगर हम लोग बात करें उसमें उसमें कितने मार्जिन निकल रहे हैं, तो जहां पिछले साल कंपनी के मार्जिन थे 8% के, पिछले क्वार्टर में ऑलमोस्ट क्लोज टू 9%, अभी जो आए हैं वो 8% से भी कम प्रॉफिट मार्जिन कंपनी ने दर्ज किए हैं। जो एक खुशखबरी की बात है शेयर होल्डर्स के लिए, you know, मुझे तो डिविडेंड पसंद है, तो डिविडेंड के बारे में बात करें तो board of director has recommended dividend of rupees nine per equity share. तो अगर आपके पास 100 शेयर्स हैं तो आपको 900 रुपये डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में आते हुए दिखाई पड़ेंगे। और ऑल्दो इसका, you know, the, the record date is not given, but this is the dividend, nine rupees per share का डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस किया है। सो अगर आप ये देखना चाहते हैं कि अंडर परफॉर्मेंस कहाँ पर है, तो अगर आप देखेंगे तो ऑयल टू केमिकल बिजनेस जो कि पिछले साल के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा अंडर परफॉर्मेंस करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। Can you see it here? इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग बात करें डिजिटल सर्विसेज, तो डिजिटल सर्विसेज के बिजनेस में इंप्रूवमेंट है, जहां पिछले साल कंपनी के 28,500 ट्वेल्व करोड़ का कंट्रीब्यूशन था। पिछले क्वार्टर में thirty one thousand three seventy five crore का कंट्रीब्यूशन था, अभी थर्टी टू थाउजेंड से भी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन हो गया है। इसके अलावा जो, जो प्रॉफिटेबिलिटी में ड्रॉप दिखाई पड़ रहा है, अदर्स में दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा रिटेल सर्विसेज भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है as compare to last quarter. बाकी दोस्तों इनको आप पॉज करके आराम से तसल्ली से देखिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि कंपनी कहाँ पर अंडर परफॉर्म कर रही है। सो ओवरऑल अगर आप देखें तो ऑयल टू केमिकल बिजनेस में सबसे ज़्यादा अंडर परफॉर्मेंस मुझको दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि you know अगर आप प्राइमा फेस से देखेंगे तो जो main bread and butter business है, जहाँ से reliance का सबसे ज़्यादा प्रॉफिट्स, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है, वही अगर बिजनेस अंडर परफॉर्म करेगा तो फिर ये छोटे मोटे रिटेल डिजिटल सर्विसेज ये तो they are very very small part of the entire business. और दोस्तों उसका सबसे बड़ा अगर आप मुझसे पूछें रीज़न कि सर क्या रीज़न है, वाई इज़ दिस सो, दोस्तों उसका एक सबसे बड़ा रीज़न है फाइनेंस कॉस्ट। इन दोस्तों अगर इस समय जब इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे हैं, ऐसे में दोस्तों जहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स सिक्स परसेंट चल रहे थे, अभी वो इंटरेस्ट रेट्स नाइन परसेंट के आसपास हो गए हैं, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा। तो जहाँ पिछले साल कंपनी को सिर्फ फोर थाउजेंड करोड़ के आसपास का फाइनेंस कॉस्ट था, पिछले क्वार्टर में four eight five eight one nine था, अभी फाइव एट थ्री सेवन हो गया है। तो पिछले साल के कंपेरिजन में अच्छा खासा फाइनेंस कॉस्ट आपको दिखाई पड़ रहा है। और टैक्सेस तो हैं, जो टैक्सेस हैं वो तो हैं ही, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, टैक्सेस तो जो हैं वो देने ही पड़ेंगे। जो चीज़ रिस्पाइट है, जो चीज़ जहाँ पर अच्छा इंप्रूवमेंट है वो है reliance रिटेल। reliance रिटेल का बिजनेस अच्छा परफॉर्म कर रहा है। पिछले साल, इनफैक्ट पिछले क्वार्टर में जो मार्जिन थे, पिछले साल के कंपैरिजन में जो मार्जिन थे उसमें इंप्रूवमेंट है। पिछले साल जहाँ margin of Reliance retail were six point six percent, अभी वहाँ से इंप्रूवमेंट होकर के सेवन पॉइंट फोर परसेंट हो गया है। तो ओवरऑल यू नो बाकी जो सेगमेंट है वहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस दिखाई पड़ रहा है। अगर आप जियो प्लेटफॉर्म्स के बारे में बात करें तो अभी रिसेंटली जो जिस प्रकार के आईपीएल हुए थे तो जियो नेटवर्क में पिछले, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 28% का ट्रैफिक बढ़ा है और 250 मिलियन फीचर फ़ोन्स में you know 250 million feature phones धीरे धीरे करके जियो भारत फ़ोन की तरफ अपग्रेड होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। सो, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर दी हैं। There is nothing much left to discuss. अब हम लोग दोस्तों क्विकली एक बार चार्ट को देख लेते हैं क्या दिखाई पड़ रहा है। दोस्तों बाकी सारी चीज़ें आपके सामने ही हैं। कंपनी के जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो चल रहा है ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स फाइव के आसपास चल रहा है, विच आई ऑलरेडी शेयर्ड। अगर हम लोग बात करें प्राइस टू अर्निंग रेशियो की तो दोस्तों ये stock you know almost twenty five twenty six के पी के आसपास हमेशा से हिस्टोरिकली चलता है, इनफैक्ट ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के आसपास चलता है। अभी स्टॉक थोड़ा सा गेन करना शुरू किया था, लेकिन जिस प्रकार का परफॉर्मेंस है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, अगर आप पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में स्टॉक अपने लाइफ टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। पिछले साल से कंपेयर करें तो पिछले साल से भी अच्छा कंपैरिजन में भी अच्छा खासा रन अप ऑलरेडी हो चुका है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पर आ, स्टॉक में गिरावट का जो रीज़न है वो सबसे बड़ा है अंडर परफॉर्मेंस और स्टॉक का ओवर वैल्यूएशन, मार्केट को रिजल्ट्स बेहतर एक्सपेक्टेड थे। और जैसा कि आपको मालूम है दोस्तों अभी जियो फाइनेंशियल सर्विसेज भी लिस्ट हुआ है, उसको भी एक, मैं तो कहूँगा कि एक प्रीमियम पे ही लिस्टिंग मिली है, क्योंकि आ, उस समय स्टॉक अपने लाइफ टाइम हाइस के आसपास ट्रेड कर रहा था। जिस प्राइस पर उन्होंने लिस्ट कराया है, जो प्राइस दिया है उन्होंने जियो फाइनेंशियल सर्विसेज को, which is you know far more than what it deserve. तो मेरे हिसाब से दोस्तों जो जियो फाइनेंशियल सर्विसेज है, जिस दिन लिस्ट होगा उस दिन भी उसकी धुलाई हो सकती है। This is as per my analysis. तो दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें टेक्निकली क्या दिखाई पड़ रहा है दोस्तों, तो टेक्निकली जो reliance industries का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है which is close to twenty two three five zero two two three eight zero, ये एक इंपॉर्टेंट डिमांड जोन है। प्रेजेंटली reliance industries का स्टॉक ट्रेड कर रहा है 2550 के आसपास और जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक आज के दिन भी वीक था और स्टॉक में ये वीकनेस आगे भी कंटिन्यू रह सकती है। स्टॉक अपने 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज वगैरह को ब्रेक ब्राक करके बहुत ही वीक दिखाई पड़ रहा है। तो अगर मंडे को अगर स्टॉक 5 से 6% के आसपास गिरता है और निफ्टी उसके चक्कर में 19,000 के आसपास फिर से आता हुआ दिखाई पड़ेगा। Because if Reliance Industries will fall 5% there is just no doubt about it कि निफ्टी फिफ्टी उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार दो सौ की तरफ रिट्रेस करता हुआ दिखाई पड़ेगा। सो दोस्तों ये खुशी का मौका है। खुशी का मौका इसलिए है क्योंकि अच्छी क्वालिटी ऑफ स्टॉक्स आपको जो लोग बाय नहीं कर पाए थे उनको फिर से बाय करने का मौका मिलेगा। सो स्मैश करें लाइक बटन जो लोग खुश हैं मार्केट के गिरने से और जो लोग मौका ढूंढ रहे थे कि कब मुझे अच्छी क्वालिटी ऑफ स्टॉक्स को बाय करने का मौका मिलेगा, समय आने वाला है। Thank you so very much, bye bye.